इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
HTML लेआउट और Responsive देख।
HTML लेआउट। वेबसाइटें अक्सर सामग्री को कई कॉलमों में प्रदर्शित करती हैं, जैसे कोई पत्रिका या समाचार पत्र। हेडर किसी दस्तावेज या अनुभाग के लिए हेडर को परिभाषित करता है। नव नेविगेशन लिंक के एक सेट को परिभाषित करता है। अनुभाग दस्तावेज में एक अनुभाग को परिभाषित करता है। लेख एक स्वतंत्र, आत्मनिर्भर सामग्री को परिभाषित करता है। अलग सामग्री से अलग सामग्री को परिभाषित करता है, साइडबार की तरह। पाद लेख किसी दस्तावेज या अनुभाग के लिए पाद लेख को परिभाषित करता है। विवरण अतिरिक्त विवरण परिभाषित करता है, जिसे उपयोगकर्ता मांग पर खोल और बंद कर सकता है। सारांश विवरण तत्व के लिए एक शीर्षक परिभाषित करता है।
HTML लेआउट तकनीकें। मल्टी कॉलम लेआउट बनाने की चार अलग अलग तकनीकें हैं। प्रत्येक तकनीक के अपने फायदे और नुकसान हैं। CSS ढांचा। CSS फ्लोट संपत्ति, CSS flexbox, CSS grid.
CSS framework एक सापेक्ष फ़ाइल पथ वर्तमान पृष्ठ से संबंधित फ़ाइल की ओर इंगित करता है। निम्नलिखित उदाहरण में फ़ाइल पथ वर्तमान वेब के मूल में स्थित छवि फोल्डर में एक फ़ाइल को इंगित करता है। इस बूटस्ट्रैप ट्यूटोरियल में सैकड़ों बूटस्ट्रैप उदाहरण हैं। हमारे ऑनलाइन संपादक के साथ आप कोड को संपादित कर सकते हैं और परिणाम देखने के लिए एक बटन पर क्लिक कर सकते हैं।
Responsive web design ऐसे Web page बनाने के बारे में है जो सभी डिवाइस पर अच्छे लगते हैं। एक प्रतिक्रियाशील वेब डिज़ाइन स्वचालित रूप से विभिन्न स्क्रीन आकारों और व्यूपोर्ट के लिए समायोजित हो जाएगा। प्रतिक्रियात्मक web design. Responsive web design क्या है? रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन एक वेबसाइट को सभी डिवाइस, डेस्कटॉप, टैबलेट और फोन पर अच्छा दिखने के लिए स्वचालित रूप से आकार बदलने, छिपाने, छोटा करने या बड़ा करने के लिए HTML और CSS का उपयोग करने के बारे में है।
एक प्रतिक्रियाशील वेबसाइट बनाने के लिए अपने सभी वेब पेजों पर निम्नलिखित मेटा टैग जोड़ें।
उदाहरण, मेटा नाम व्यूपोर्ट सामग्री चौड़ाई डिवाइस चौड़ाई प्रारंभिक स्केल एक दशमलव शून्य इंच। यह आपके पेज का व्यूपोर्ट सेट करेगा, जो ब्राउज़र को पेज के आयाम और स्केलिंग को नियंत्रित करने के निर्देश देगा। यहाँ व्यूपोर्ट मेटा टैग के बिना एक Web page का उदाहरण दिया गया है और व्यूपोर्ट मेटा टैग के साथ एक ही Web page है।
प्रतिक्रियाशील छवियां। रिस्पॉन्सिव छवियां ऐसी छवियां होती हैं जो किसी भी ब्राउज़र आकार में फिट होने के लिए अच्छी तरह से स्केल होती है। चौड़ाई संपत्ति का उपयोग करना। यदि सीएसएस चौड़ाई संपत्ति 100% पर सेट है तो छवि उत्तरदायी होगी और ऊपर और नीचे स्केल होगी। उदाहरण img src img underscore dot JPG शैली चौड़ाई 100%। ध्यान दें कि उपरोक्त उदाहरण में छवि को उसके मूल आकार से बड़ा किया जा सकता है। एक बेहतर समाधान कई मामलों में इसके बजाय अधिकतम चौड़ाई संपत्ति का उपयोग करना होगा।
अधिकतम चौड़ाई संपत्ति का उपयोग करना। यदि अधिकतम चौड़ाई गुण 100% पर सेट है तो आवश्यकता पड़ने पर छवि का आकार छोटा हो जाएगा, लेकिन कभी भी अपने मूल आकार से बड़ा नहीं होगा।
ब्राउज़र की चौड़ाई के आधार पर अलग-अलग छवियां दिखाएं। HTML चित्र तत्व आपको विभिन्न ब्राउज़र विंडो आकारों के लिए अलग-अलग छवियों को परिभाषित करने की अनुमति देता है। चौड़ाई के आधार पर नीचे दी गई छवि कैसे बदलती है, यह देखने के लिए ब्राउज़र विंडो का आकार बदलें।
प्रतिक्रियाशील पाठ का आकार। टेक्स्ट का आकार VW इकाई के साथ सेट किया जा सकता है, जिसका अर्थ है व्यूपोर्ट चौड़ाई। इस प्रकार टेक्स्ट का आकार ब्राउज़र विंडो के आकार का अनुसरण करेगा।